बातें आ रही हैं।
पहले दो चीज़ें मैंने डिफेंड नहीं किया है, लेकिन जो मेरे कथन का अर्थ बना रहे हैं केवल ये बताते हैं। ये तो मेरा कहना नहीं है, भारतीय जनता पार्टी के मिनिस्टर्स उस समय के गृह सचिव का एक कथन है, रिपोर्ट के आधार पर। इनसे पर एक क्लैरिफिकेशन कहो कि उस दिन आपने गलत कहा कि आज जो मैं कह रहा हूं वो गलत है। यदि ये बात यहाँ स्पष्ट हो जाए तो आर के सिंह के बात में मेरे कहने में कोई अर्थ नहीं, अंतर नहीं है। और जो कहा है यहाँ का एक I P S officer, उसके कहने में मेरे कहने का अंतर नहीं है। लेकिन मैं बार बार कह रहा हूँ, मेरे सारे शब्दों का एक अर्थ, धर्म के आधार पर मुजरिम मत बनाओ। यदि उसने गलती की है, किसी ने गलती की है, तो उस गलती को सबके सामने रखो।
तो फिर ये RSS का आप दिखा रहे हैं, पूर्व के गृह सचिव ने ये बात कही है, तो RSS पर कार्रवाई नहीं हुई, RSS पे कार्रवाई क्यों नहीं हो पाई? अब चूंकि PFI पर कार्रवाई हो रही है तो इसका डिफेंड क्यों हो रहा है?
देखो, सुने सुने, मेरा सवाल और उनका सवाल कहीं अलग नहीं है। क्यों नहीं हुई इसका जवाब हम नहीं, वो जवाब देंगे कि इस रपट के आने के बाद कार्रवाई क्यों नहीं हुई, और वो जवाब देंगे कि यदि वो सच था तो आज वो कैसे तो भारत की सरकार में मंत्री हैं, और उन्होंने गलत कहा तो ये बताना चाहिए देश को कि उस समय हम भ्रम में कह गए थे।
तो PFI वही कर रही है क्या अब?
मैं अभी अभी मैं बार बार कह रहा हूं, यदि दूसरी बात कह रही हो कर रही हो तो इसमें डिफेंस नहीं है। यदि RSS वही काम कर रहा है तो हो सकता है वो भी वही काम कर रहे हो, लेकिन क्यों RSS पर कार्रवाई नहीं?
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news twenty four.